जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका और एक नए वीडियो में और एक नए टॉपिक के साथ। Pakistan continued reliance on IMF support expected to persist, Major Gaurav Arya, Shahbaz Sharif.
<laughs> तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं, आशा करेंगे पसंद आएगा। और पसंद आए दोस्तों तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा और वीडियो के रिलेटेड कुछ भी आप चेंजेस करना चाहो तो आप हमें comment के थ्रू बता सकते हो। वीडियो में कोई भी कमी लगती है तो आप प्लीज़ बताइए, उससे क्या होगा कि आपकी comment हम पढ़ने के बाद हमें भी पता चले कि हमारी जो वीडियो है वो कैसी बनी है, उसमें क्या हमें चेंजेस करना चाहिए, वो आपकी comment के हिसाब से हमें पता चलता है। कई सारे अ, अ, मतलब व्यूअर जो होते हैं उसको कुछ समझ में नहीं आता तो हम रिप्लाई भी करते हैं।
और चैनल पर पहली बार आए, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी जरूर से कर दीजिएगा।
चलिए स्टार्ट करते
जय हिंद दोस्तों, मैं हूं मेजर गौरव आर्या और आप देख रहे हैं मेजरली राइट। दोस्तों आज दूसरा बैकग्राउंड है, बोर हो गए थे स्टूडियो के अंदर शूट करते करते, तो फिर मैंने सोचा कि ये हमारा लाउंज है एक छोटा सा, लाउंज के अंदर शूट करें, एक डिफरेंट फ्रेम आपको दिया जाए। दोस्तों मुद्दा वही पुराना है, फ्रेम चाहे नया हो, मुद्दा है पाकिस्तान का। और आज सोचा कि पाकिस्तान की जो बेइज्जती है वो थोड़ी सी टेक्निकल करी जाए। वो हिंदी और इंग्लिश में रोज गरिया के ना पाकिस्तान को, आप भी उब जाते होंगे, मैं तो उब गया। अब सोच रहे हैं कि अलग तरीके से पाकिस्तान की बेइज्जती करें, लेकिन इस बार टेक्निकल बेइज्जती होगी, थोड़ा सा समझना पड़ेगा। और ये पूरा रिसर्च टीम ये पूरा पोथा बना के लाई है और इस पोथे से मैं बीच बीच में रेफरेंस लूंगा और मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। आईएमएफ ने, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड जो है, जो पाकिस्तान का मेन लेंडर है और पाकिस्तान को जो दबा के पैसे देता है और पाकिस्तान दबा के उससे पैसे लेता है, आईएमएफ ने बात बोली है पाकिस्तान के बारे में और ये बोला है कि भैया पाकिस्तान आईएमएफ के साये में पलता रहेगा, वो आईएमएफ से अपना चंगुल नहीं छुटा। इसके पीछे एक, एक आइडिया भी है, मैं आपको बताऊंगा आईएमएफ ने क्यों बोला और पाकिस्तानी क्या सोचते हैं। पाकिस्तानी पैसे तो लेते हैं आईएमएफ से दोस्तों, और ये तेईसवीं बार लेंगे, जो पैसा आएगा ना तेईसवीं बार होगा। इन, इनका एक अलग लेवल पर वर्ल्ड रिकॉर्ड चल रहा है। अगर मांगने का कोई ओलंपिक्स हो, मांगने का अगर कोई ओलंपिक्स हो तो भाई लोगों को गोल्ड मेडल पाकिस्तान में बैठे बैठे मिल जाए, इनको कहीं जाना ना पड़े। अगर मांगने का कोई ओलंपिक्स हो तो, या वर्ल्ड कप हो, कुछ भी हो, तो इतने हाई लेवल के मांगते हैं। इन्होंने क्या करा मैं आपको बताता हूं। पाकिस्तान के अंदर आईएमएफ के खिलाफ बहुत नफरत है। मैं आपको डिटेल भी बताऊंगा, ऐसी बात नहीं है, टेक्निकल बेइज्जती भी होगी, पर पहले नॉर्मल बेइज्जती कर लें, धीरे धीरे बेइज्जती बढ़ेगी। दोस्तों ऐसा है कि पाकिस्तान के अंदर ना आईएमएफ को लेके बहुत नफरत है, बहुत ज्यादा नफरत है। उसी आईएमएफ से इनको पैसा भी चाहिए, जिससे पैसा लेते हैं उसी से नफरत करते हैं।
ठीक है, अमेरिका से पैसा लेते हैं, अमेरिका से नफरत करते हैं। सऊदी अरब से पैसा लेते हैं, सऊदी अरब से नफरत करते हैं। चीन से पैसा लेते हैं और कहते हैं हम चीन से प्यार करते हैं, लेकिन मरते कौन है पाकिस्तान के अंदर? चीनी। अभी फिर मार दिया इन्होंने। तो पाकिस्तानियों को जो पैसा देगा पाकिस्तानी उसको जान से मार डालेंगे या उससे नफरत करेंगे, उससे घृणा करेंगे। ये कौम का सिग्नेचर ट्यून है उस कौम का, जो भी मदद कर रहा है। अब आईएमएफ ने पाकिस्तान से बोला क्या है? आईएमएफ ने पाकिस्तान से सिर्फ ये बोला है कि यार देखो, हम तुम्हें पैसे देंगे जो तुम्हारी जरूरत के हैं, लेकिन जो तुम्हारा स्ट्रक्चर है ना, तुम स्ट्रक्चर को अपने ठीक करो यार। अगर तुम अपने स्ट्रक्चर को ठीक कर लोगे तो उससे होगा क्या? उससे यह होगा कि तुम्हारा स्ट्रक्चर ठीक हो जाएगा, फिर तुम्हें लोन की जरूरत नहीं पड़ेगी और तुम अपने पैरों पे खड़े हो जाओगे। ऐसा आईएमएफ ने पाकिस्तान को समझाया। अब आईएमएफ वाले भी बेवकूफ हैं, वो पाकिस्तान को कह रहे हैं कि अपने आप को ठीक करो, अपने पैरों पे खड़ा हो। वो चाहते नहीं अपने पैरों पे खड़े होना भाई। जब मांग के मिल रहा है, आप चाहते हैं वो टाई वाई पहन के आप दफ्तर जाओ और मेहनत करे पाकिस्तानी, उसको घर बैठे बैठे मिल रहा है यार, बिना मेहनत करे मिल रहा है, बिना मेहनत करे, बिना कुछ करे पूरे शरीफ खानदान की एवन फील्ड में उनके अपार्टमेंट्स आ गए। ठीक है, बिना आई मीन जरदारी का पैसा देखिए, पैसा कहां से आया? ये सब मांगे दांगे का तो है, उन्होंने कमाया थोड़ा ना कोई ईमानदारी से अपना पैसा। तो भाई जो लोग इतनी अय्याशी कर रहे हैं, इतनी ऐश कर रहे हैं, उनको कह रहे हैं कि देखो अगर तुम हमारी बात मान जाओगे ना तो फिर ये जो अय्याशी है, ये पूरी ऐश है, तुम आराम से अपने पैसे से करना, फिर तुम्हें अपनी ऐश के लिए हमसे पैसे नहीं मांगने पड़ेंगे। आईएमएफ ने ये बोला। पाकिस्तानी कह रहे हैं बेवकूफ हो तुम क्या? दोस्तों उस पूरी कौम का जो सिग्नेचर ट्यून है, जो उस पूरी कौम की थिंकिंग है, वो तो यही है कि मुफ्त के पैसे में ऐश करो, अय्याशी करो, फ्री के पैसे से, और वही करते चले आ रहे हैं। आईएमएफ को इनकी इतनी सी बात समझ में नहीं आ रही। अब थोड़ा सा टेक्निकल बेइज्जती कर देते हैं। ये देखिए दोस्तों, टेक्निकल बेइज्जती में शामिल ये है कि आईएमएफ ने बोला है कि increase in public debt reaching 79% of GDP 2022-2023, 2022-2023 में 79% ऑफ जीडीपी, अभी इन्होंने गिना नहीं है, लेकिन भाई ये क्रॉस कर चुकी होगी 80-82% ऑफ जीडीपी। मैं बता रहा हूं जिस तरीके से, जिस शिद्दत से ये बटुए पे हाथ मारते हैं ना पाकिस्तानी, उनका रेडार लॉक रहता है बिल्कुल। आप कमरे में आइए, ये नहीं देखेंगे शक्ल कौन है, कौन बंदा आ रहा है, ये पहले देखते हैं पाकिस्तानी उसका बटुआ कहाँ है। बटुए से याद आया, एक कुवैती डिप्लोमेट था यार, वो आया था पाकिस्तान किसी मीटिंग के लिए, कुवैती। अब उसको कुवैत की आदत है, अरब लोग हैं, जनरली अरब लोग काफी ईमानदार टाइप के होते हैं, वो चोरी वोरी नहीं करते। अब वो अरब था तो उसको लगा कि जैसे हम लोग शरीफ हैं, हर जगह लोग शरीफ हैं, तो पाकिस्तान में मीटिंग करके आया और अपनी मीटिंग जो थी ना वो, वो गलती से अपना बटुआ उसने टेबल पे छोड़ दिया।
समझ रहे हैं? वो बटुआ एक पाकिस्तानी डिप्लोमेट ने देखा, उसने देखा बटुआ पड़ा हुआ है, उसने चुपचाप वो बटुआ अपनी जेब में डाल दिया। अपने मेहमान, जो उसका मेहमान था, अपने मेहमान से चोरी करी। ये फैक्ट है, आप देख सकते हैं अपने स्क्रीन पे अगर आपको लगे मैं झूठ बोल रहा हूं तो। तो ऐसी कौम है जो मेहमान से चोरी करती है। अब देखिए, the rupee is expected to remain stable. सोचिए जरा, आप वाह वाह करिए, इरशाद इरशाद, मैं शेर सुना रहा हूं आपको। The rupee is expected to remain stable in the coming months, trading around 278 against the US dollar. It is projected to maintain a range of 290 and 301 against the greenback due to the anticipation of new IMF bailout. अच्छा जी, देश के फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स होते हैं, देश के एक्सपोर्ट होते हैं, देश का टैक्सेशन नेटवर्क होता है, देश के और चीजें होती हैं, इंपोर्ट होते हैं, ड्यूटीज होती हैं, दस किस्म की चीजें होती हैं। पाकिस्तान का जो रुपया है वो सिर्फ इस पर निर्भर करता है और इसलिए वो 290 से लेकर 301 यानी कि 11 रुपए के जो एक, एक मार्जिन में वो भागेगा, दौड़ेगा और स्टेबल रहेगा 11 रुपए के मार्जिन में, क्योंकि पाकिस्तानी इकोनॉमी जो लोग चलाते हैं उनको ये पता है कि भैया आपको आईएमएफ से एक और लोन मिलने वाला है। समझ रहे हैं आप? एक तो ये लोन है जो उनको मिलने वाला है। भाइयों ने जुल, जुलाई के लिए, जुलाई 2024 के लिए अर्जी अभी से लगा दी है कि ये तो आप दे ही देंगे, हमें पूरा विश्वास है कि ये कहीं नहीं गया क्योंकि स्टाफ लेवल लेवल अग्रीमेंट हो चुकी है, तो भाईजान ये जो जुलाई में एक और दे सकते हैं आप हमें, ये भाई लोग मांग चुके हैं ऑलरेडी। ये जुलाई का, ये एडवांस में भीख मांगते हैं। कभी आपने देखा एडवांस में कोई भीख मांग रहा हो? ये भाई लोग एडवांस में भीख मांग चुके हैं। ठीक है। Optimistic outlook for the stock market. इनका जो मार्केट है बड़ा बुलिश है, सेंटिमेंट बहुत बढ़िया है पाकिस्तानी स्टॉक एक्सचेंज में, क्योंकि जो भी स्टॉक से खेल रहे हैं सबको पता है कि आईएमएफ का पैसा आने वाला है और सारा गेम आईएमएफ के पैसे का। ये रिपोर्ट बता रही है मेरे सामने, ये देखिए रिपोर्ट है, ये पूरी रिपोर्ट मैं ऐसे बात नहीं कर रहा, पन्ने के पन्ने, पन्ने के पन्ने, पन्ने के पन्ने, पन्ने। खुश हैं पाकिस्तानी, कह रहे हैं हबीबी लोन आती हम बिरयानी खाती, लोन नहीं आती हम भूखा सो जाती। तो ये है, तो भूखा तो सोना नहीं उनको, तो लोन आती फिर ये बिरयानी खाती। ये देखो, फाइनेंस मिनिस्टर मोहम्मद औरंगजेब, नाम देखो इसका, Mohammad Aurangzeb, suggests that Islamabad is likely to reach a staff level agreement with the IMF for a new bailout package by the end of the fiscal year. End of the fiscal year तो हो गया है, इकतीस मार्च को खत्म हो गया तुम्हारा फिस्कल ईयर, और कितना घसीटोगे फिस्कल को। अब ये पाकिस्तानी डेलीगेशन लेके जाएंगे वॉशिंगटन मिड अप्रैल में। मैंने बोला था ना जून जुलाई वाला जो लोन है, अब उसके लिए वॉशिंगटन जा रहे हैं और वॉशिंगटन जाके ये वहां पे एक नए सिरे से नए तरीके से भीख मांगेंगे कि जो आपने अरबों डॉलर अभी दिए वो तो हम डकार लिया हमने, नेक्स्ट स्टेप क्या है भैया, हमें और पैसा दो। ये देखो, Three billion stand by agreement ये हो गया है, फाइनल रिव्यू इसका, और इसका थर्ड ट्रांच जो है 1.1 बिलियन का वो अप्रैल के एंड तक हो जाएगा भाई साहब। और यहां पे इन्होंने पांच साल का रोड मैप बनाया है और ये सब देखो पूरा ड्रामा पूरा उन्होंने बताया कि हम क्या करेंगे। Ministry of privatisation, Pakistan International Airlines को प्राइवेटाइज करेंगे, आईटी सेक्टर को हम परसुएड। ये देखो ये बातें ऐसी लिखते हैं यार पाकिस्तानी, मैं बता रहा हूं इनके नेता सारे झूठे मक्कार चोर यार। ये क्या लिख रहा है देखो, इनका प्लान है फाइव ईयर का plan, efforts to persuade social media companies like X, Instagram and Meta to establish offices in Pakistan. ये चाह रहे हैं कि, और इनको क्यों चाहिए पाकिस्तान में ऑफिस? आपने कभी सोचा है क्यों चाहिए? मैं ज्यादा लंबे और डिटेल में नहीं जाऊंगा, मुझे लगता है टेक्निकल बेइज्जती बहुत हो गई, लेकिन आपको यह पता है, ये कह रहे हैं कि ट्विटर यानी कि एक्स, इंस्टाग्राम और मीटा, फेसबुक वगैरह, इनके ऑफिस पाकिस्तान में क्यों होने चाहिए? सोचा आपने कभी? पाकिस्तान में एक सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क नहीं है, एक पूरे पाकिस्तान में 24-25 करोड़ का मुल्क है, एक सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क नहीं है, एक कंपनी नहीं है सॉफ्टवेयर की पाकिस्तान में जो ढंग की हो, जिसकी दुनिया में इज्जत हो। ठीक है, ये छोटे मोटे टिंचर पिंचर काम करते हैं, आधे तो पाकिस्तानी टिकटॉकर हैं। इनको क्यों चाहिए एक्स और मीटा के ऑफिस? क्योंकि भारत के, और कुछ नहीं मैं बता रहा हूं, क्योंकि इंडिया में वो ऑफिस हैं इसलिए हमें भी चाहिए। सिर्फ यही लॉजिक है। आप किसी भी पाकिस्तानी से पूछो, जब इनके यूट्यूबर जाते हैं ना लाहौर और सियालकोट की सड़कों पर माइक लेके लोगों के मुंह के अंदर माइक डालते हैं और पूछते हैं कि आप बताइए, तो हर समय देखना कि कंपैरिजन होगा इंडिया के साथ। अगर इंडिया कर सकता है, वो कह रहा है टैलेंट हम, वो फिर एक्सप्लेनेशन देता है आदमी, वो कहता है कि हमारे पास टैलेंट इंडिया से ज्यादा है, लेकिन साडे कोल साजिश हो गई है, हमारे साथ साजिश हो गई है, इसलिए हम इंडिया को नहीं, वरना इंडिया हमारे सामने कुछ है ही नहीं, हम तो जज्बे वाली कौम है। उनमें जज्बा है, किस चीज का जज्बा है हमें आज तक नहीं पता लगा, लेकिन वो ईमान वाली कौम है और जज्बे वाली कौम है। खैर एनीवे, इनको ये फेसबुक वेसबुक के ऑफिस क्यों चाहिए पाकिस्तान में? इनको ये नहीं पता कि एक बार फेसबुक का ऑफिस बन जाएगा तो उस ऑफिस का करना क्या है, ये उसके आगे भी बिरयानी और कबाब बेचेंगे। क्या इनके पास फेसबुक के लिए इंजीनियरिंग टैलेंट है? Do they have the engineering talent in Pakistan? Can they? ये चाइनीज को देखिए, इतने बेवकूफ के बच्चे हैं ये लोग, इनके जो टॉप लेवल के लोग हैं बिल्कुल कम अकल। ये वही चूरन बेचते हैं जो इनके लोगों को पसंद आए, उसका लॉजिक से कोई लेना देना नहीं है। एक बात बताओ, चाइनीज तुम्हारे अच्छे दोस्त हैं, चाइनीज तुम्हारे बेहतरीन दोस्त हैं, तुम चाइनीज की कस्में खाते हो, और चाइनीज तुम्हारी कस्में तो नहीं खाते, चाइनीज तो किसी भी कसम नहीं खाते चाइनीज, लेकिन फिर भी तुम और चाइनीज आपस में दोस्त हो। तुम क्या चाइनीज को बचा पाए हो? तुम चाइनीज को बचा पाए हो? आए दिन चाइनीज पर अटैक हो जाता है यार, चाइनीज को बचा नहीं पाए। अब तुम चाहते हो अमेरिकन आए, अमेरिकन भी मरे वहां पे।
अमेरिकन भी मरे, ट्विटर वाला मर जाए, फेसबुक वाला, जो आए पाकिस्तान में बम, श्रीलंकन था उसको तुमने जला दिया यार, मतलब हद ही हो गई। कोई काम करने आए तुम उसको छोड़ते नहीं हो। परसों तुमने केएफसी में अटैक कर दिया यार, वो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर पीओके जो है उधर तुमने केएफसी में हमला कर दिया। अच्छा, इन भाइयों ने क्यों केएफसी पे हमला करा और उसका चिकन और चोरी कर लिया? समझ रहे हैं आप, उसका चिकन और चोरी कर लिया। अगर ऐसी भी नफरत नहीं थी कि पूरे केएफसी में आग लगा देते, फूंक देते, नहीं, इन्होंने तोड़फोड़ करी, सीटें तोड़ी, फिर बोला कि चिकन कहाँ है? उसने बोला भाई साहब इधर पड़ा हुआ है, सारे चिकन एंटी करे उन्होंने। उसके बाद इन्होंने पूरा फूंका है वो, या जो भी चलाया, तोड़ा छोड़ा, जो भी इन्होंने करा। याद है आपको, लाहौर कोर कमांडर के घर पहुंचे थे, वहां से कोरमा चुरा लिया था पाकिस्तानियों ने। वो चचा देखा, चचा फोटो दिखाना जरा चचा की, हाँ ये वाला चाचा, ये कोरमा चोर है। कोई मुर्गी चुरा रहा है, कोई कोरमा चुरा रहा है, और ये ये कौम जो मुर्गी चोर और कोरमा चोर है, ये कहते हैं कि फेसबुक का ऑफिस क्या करोगे? मैं तुम्हें एक आसान चीज बताऊं, कोई भी पाकिस्तान में बड़ी सी बिल्डिंग हो ना, उसके आगे तुम खुद ही फेसबुक लिख दो, सिर्फ यही तुम्हारे लिए सोल्यूशन है। उसके आगे फेसबुक लिख दो, बाकी सब हम संभाल लेंगे, डोंट वरी, हम संभाल लेंगे। इनको चाहिए फेसबुक के ऑफिस। टैलेंट जीरो है, दिमाग से पैदल कौम, कुछ नहीं आता, बम फोड़ना, अटैक करना, गाली गलौज करना, इलेक्शन फिक्स करना, ये चीजें आती हैं। इनको चाहिए फेसबुक और ट्विटर। और अमेरिकन पागल हैं, वो खेल रहे हैं खतरों के खिलाड़ी इनके साथ। क्या पागल लोग हैं।
थैंक यू दोस्तों वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए। ये भिखारिस्तान का तो समझ में ही नहीं आ रहा।
हाँ, और बराबर
मेजर गौरव आर्य ने तो बहुत कुछ समझाया है।
बराबर टेक्निकल बेइज्जती की है लोगों की।
<laughs> टेक्निकल तो समझ है, देखो एक मतलब ऑलरेडी मिल चुका है थोड़ा बहुत रुपया उसको आईएमएफ से, तो ऑलरेडी एडवांस में तैयारी कर रहे हैं भीख मांगने की।
<laughs> हम्म।
यार भीख मांगने की भी एडवांस में प्रिपरेशन होती है, वो तो सिर्फ पाकिस्तान से सीख सकते हैं लोग।
हाँ, और हाँ, ये ये बहुत मतलब बड़ी तो उसमें वो बोलते हैं ना वो है।
<laughs> बट ये अभी अभी देखो एक चीज भी है ना कि हमने कई बार ऐसा मीडिया में देखा होगा कि आज भारत में ये एम्बेसडर आए, आज भारत में ये फाइनेंस मिनिस्टर आए, फलाने कंट्री से, दूसरे कोई कंट्री से, और आते इतने एग्रीमेंट हुए, इतने बिजनेस के एग्रीमेंट हुए, इतना इन्वेस्टमेंट हुआ, ये बातें हम सुनते हैं। पाकिस्तान के बारे में आज तक सुनने को नहीं मिला। भाई हम जब से पाकिस्तान की वीडियो बनाते हैं ना, तब से लेकर आज तक की मैं बोलता हूं, मैंने एक न्यूज ऐसी नहीं सुनी है जहां पे कोई भी ऐसी कंट्री बोली हो कि हम पाकिस्तान में इन्वेस्ट कर रहे हैं।
हम्म।
देखो अभी यहाँ पे आपका क्वेश्चन आएगा कि चाइना ने तो इन्वेस्ट किया, चाइना ने पाकिस्तान के लिए कुछ भी इन्वेस्ट नहीं किया, चाइना ने खुद के लिए किया।
हम्म। हाँ। हम्म।
वहां पाकिस्तान को फुट्टी कौड़ी भी नहीं मिलने वाली। जो रोड वगैरह निकाला था सीपैक, उसका पैसा चाइना ने दे दिया था, क्योंकि ये तो भिखारी लोग हैं।
हम्म, और खा लिया पाकिस्तानियों ने।
बिल्कुल, इनको तो तुरंत जित बल्क में पैसा एक साथ मिले वही उसको मजा आता है।
हाँ।
उसको ऐसा नहीं कि भाई थोड़ी थोड़ा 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 पैसा आता रहे, वो उसमें मजा नहीं आता इन लोगों को।
हम्म। हाँ। हम्म, इसलिए तो वो एडवांस में चलते, आईएमएफ, आईएमएफ को एडवांस में बोल दिया कि हमें और भी चाहिए।
वो बलूचिस्तान समझदार है कि मतलब चाइना वालों को निकाल दिया, वो अच्छी बात है, क्योंकि उसको पता चल गया था कि चाइना की जो रीति नीति है कि भाई पहले थोड़ा बहुत लॉलीपॉप दो और फिर पूरा लॉलीपॉप ही छीन लो, वो वाली जो नीति है वो बलूचिस्तान को समझ में आ गई, ताकि उसकी ज़मीन बस गई।
हाँ। हम्म। हम्म।
जैसे पाकिस्तान की तो बसने वाले नहीं, जैसे ही सी पैक कंप्लीट हो जाता चाइना आराम से प्रेशराइज करता पाकिस्तान को और पूरा पाकिस्तान हड़प लेता।
हम्म। हाँ।
यही पूरे चाइना का प्लानिंग था।
हम्म, वो, हाँ।
बट इसमें मेरे तो मेरे तो ये कहना था कि पाकिस्तानों के आप बलूचिस्तान को अल्लाह मानना स्टार्ट कर दो कि आपको बचा लिया बलूचिस्तान वालों ने, ये सबसे ये आप <laughs> अच्छी बात मैं करूंगा, बाकी तो आपके लिए आपको कोई फर्क नहीं पड़ता।
हाँ। हम्म। हम्म, और इतने हमले के बाद लगता नहीं है कि चीन वापस मतलब उसके इंजीनियर भेजेगा।
जिस कंट्री का मिनिस्टर दूसरे कंट्री के मिनिस्टर का बटवा मार सकता है तो उस कंट्री का <laughs> क्या हालत होगी।
हाँ। क्या, क्या हम उसके बारे में बोल सकते हैं।
<laughs> बाकी दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी comment में लिखकर जरूर बताइए। आपसे दोस्तों विदाई ले रहे हैं, मिलेंगे और अपने वीडियो में आपके साथ। टिल then जय हिंद, जय भारत।
जय हिंद, जय भारत।